तो कहानी की शुरुआत बेकी नाम की एक लड़की को दिखाते हुए होती है, जो अपनी कार से अपने काम पर जा रही होती है। बेकी चैडविक सिटी के एक रेस्टोरेंट में काम करती थी। कुछ देर बाद वो रेस्टोरेंट पहुँच जाती है और अपनी कार को पार्किंग एरिया में लगाकर रेस्टोरेंट के अंदर जाने लगती है। तभी उसके पास केविन आता है। केविन भी उसी रेस्टोरेंट में काम करता था। यहाँ से दोनों रेस्टोरेंट के अंदर जाते हैं, जहाँ पर इस रेस्टोरेंट की मैनेजर सेंड्रा बाकी वर्कर्स के साथ इन दोनों का ही वेट कर रही होती है। अब सभी के आ जाने से सेंड्रा सभी वर्कर्स को बताती है कि कल रात किसी ने मेन डोर खुला छोड़ दिया था, जिसकी वजह से किसी ने मेरे एक हज़ार डॉलर चुरा लिए हैं। सेंड्रा कहती है कि आगे से कोई ऐसा नहीं करेगा, डोर को अच्छी तरह से लॉक करके जाना है। इतना कहकर सेंड्रा सभी को अपना काम करने के लिए कहती है और खुद भी काम में बिज़ी हो जाती है। थोड़ी देर में धीरे धीरे रेस्टोरेंट पर कस्टमर्स आने शुरू हो जाते हैं। कुछ देर बाद मार्टी जो वहीं काम करती थी, वो बेकी के पास जाकर कहती है कि सेंड्रा को लगता है कि तुमने कल रात दरवाज़ा खुला छोड़ दिया था, लेकिन बेकी उसे कहती है कि दरवाज़ा असल में केविन ने खुला छोड़ा था और मैं इस बात को सेंड्रा को नहीं बताना चाहती थी, क्योंकि इससे केविन की जॉब चली जाएगी। यहाँ पर मार्टी को पता चलता है कि बेकी सच बोल रही है। इसके बाद वो अपने काम में बिज़ी हो जाती है। कुछ घंटों बाद, यानी दोपहर के टाइम रेस्टोरेंट के फ़ोन पर एक कॉल आती है। जैसे ही सेंड्रा उस कॉल को पिक करती है तो दूसरी तरफ़ से डैनियल नाम का एक पुलिस ऑफिसर उसे कहता है कि मेरे पास एक आदमी आया है जो मुझे बता रहा है कि आपके पर्स से जो पैसे चोरी हुए हैं, वो आपके रेस्टोरेंट में काम करती एक लड़की ने चुराए हैं, जिसका नाम बेकी है, और बेकी को उसने अपनी आँखों से आपके पर्स से पैसे चुराते देखा है। इतना कहकर डैनियल सेंड्रा को कहता है कि मेरे पास इन्वेस्टिगेशन करने के लिए पुलिस की एक बड़ी टीम है जो आपके रेस्टोरेंट पर आकर बेकी से इस बारे में पूछताछ कर सकती है, लेकिन इससे आपके रेस्टोरेंट का नाम खराब होगा। इसलिए मुझे लगता है कि आप मेरी हेल्प कर सकती हो। सेंड्रा ये सब सुनकर थोड़ा घबराती हुई डैनियल से पूछती है कि आखिर आपकी हेल्प मैं कैसे कर सकती हूँ, जिस पर डैनियल सेंड्रा को कहता है कि सबसे पहले आप बेकी को रेस्टोरेंट के बैक साइड लेकर आइए और उससे मेरी बात करवाइए। सेंड्रा ऐसा ही करती है। वो तुरंत बेकी के पास जाकर उसको रेस्टोरेंट के बैक साइड ले जाती है और उसे इस बारे में सब कुछ बताकर डैनियल को फ़ोन लगाकर बेकी की डैनियल से बात करवाती है। फ़ोन पर बेकी डैनियल से कहती है कि मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया है, लेकिन डैनियल उसे कहता है कि मेरे पास एक आदमी आया है जिसने तुम्हें सेंड्रा के पर्स से चोरी करते हुए देखा है। इसके बाद डैनियल बेकी से कहता है कि मेरी सेंड्रा से बात करवाओ। डैनियल सेंड्रा से कहता है कि आपको बेकी के पर्स की तलाशी लेनी होगी, जिससे सेंड्रा तुरंत बेकी का पर्स उठा लेती है और साथ ही बेकी को वार्निंग देती है कि अगर तुम्हारे पर्स से मुझे मेरे पैसे मिले तो मैं तुम्हें अभी के अभी नौकरी से निकाल दूँगी। बोले यहाँ पर सेंड्रा बेकी के पर्स को चेक करती है, लेकिन उसे ऐसा कुछ भी नहीं मिलता। सेंड्रा डैनियल को कहती है कि मुझे बेकी के पर्स से कुछ भी नहीं मिला, जिस पर डैनियल उसे कहता है कि बेकी को रेस्टोरेंट में ही पकड़ कर रखो। साथ ही वो सेंड्रा को ये भी कहता है कि आपको मेरी फ़ोन कॉल पर ही मदद करनी होगी। सेंड्रा उसे कहती है कि बेकी ने पहले कभी ऐसा गलत काम नहीं किया है, लेकिन डैनियल उसकी बात का विश्वास नहीं करता और कहता है कि अगर बेकी निर्दोष निकली तो इसकी ज़िम्मेदारी मैं खुद लेता हूँ और जो भी सजा मुझे कानून देगा मैं उसे कबूल करूँगा। सेंड्रा बेकी की दोबारा डैनियल से बात करवाती है और बेकी डैनियल को समझाने की कोशिश करती है कि सर मैंने आज तक कभी भी ऐसा गलत काम नहीं किया है और मैं चोर नहीं हूँ। ये सुनकर डैनियल बेकी को दो ऑप्शन देता है। पहला ये कि बेकी को चोरी के जुर्म में जेल जाना होगा और दूसरा ये कि बेकी को अपने सारे कपड़े उतारकर सेंड्रा को उसकी तलाशी लेने देनी होगी। ये दो ऑप्शन सुनकर बेकी के पैरों तले ज़मीन खिसक जाती है, लेकिन वो जेल नहीं जाना चाहती थी, इसलिए वो अपने कपड़े उतारकर सेंड्रा को उसकी तलाशी लेने के लिए तैयार हो जाती है। लेकिन वो डैनियल से रिक्वेस्ट करती है कि जब सेंड्रा उसकी तलाशी ले तो उसके पास मार्टी वहाँ मौजूद रहे। डैनियल बेकी की इस बात के लिए मान जाता है। वहीं सेंड्रा को यहाँ पर थोड़ा शक होता है और वो डैनियल से पूछती है कि क्या वो किसी फ़ोन बूथ से बात कर रहा है या फिर वो किसी तरीके से उन्हें देख रहा है। सेंड्रा की इस बात का डैनियल कोई जवाब नहीं देता और सेंड्रा भी मन ही मन डरी हुई थी, इसलिए वो बात को इग्नोर करके मार्टी को लेने चली जाती है। सेंड्रा मार्टी के पास जाकर उसे इस मामले के बारे में सब कुछ बताकर अपने साथ रेस्टोरेंट के बैक साइड ले आती है। इसके बाद बेकी अपनी तलाशी देने के लिए एक एक करके अपने सारे कपड़े उतार देती है और सेंड्रा बेकी के सारे कपड़ों को चेक करती है, लेकिन उसे कुछ नहीं मिलता। इसके बारे में वो डैनियल को बताती है। डैनियल सेंड्रा को कहता है कि आपको बेकी के अंडरगारमेंट्स भी चेक करने होंगे। अब मजबूरी में बेकी को अपने अंडरगारमेंट्स भी उतारने पड़ते हैं और वो पूरी तरह से न्यूड हो जाती है। लेकिन वहाँ खड़ी माटी को ये देखकर बेकी पर बहुत दया आती है, इसलिए वो एक अप्रॉन उठाकर बेकी को पहनने को देती है। वहीं डैनियल सेंड्रा को कहता है कि आपके रेस्टोरेंट के बाहर एक कार खड़ी है, जिसमें आपको बेकी के सारे कपड़े रखने होंगे, जिन्हें मैं बाद में अच्छे से चेक करूँगा। सेंड्रा बेकी के कपड़े बाहर उसकी बताई हुई कार में रखकर वापस आकर मार्टी को वापस काम करने के लिए भेज देती है और डैनियल को कहती है कि आपने जैसा कहा था, मैंने वैसा कर दिया। इतना कहकर वो डैनियल से कहती है कि मुझे भी अब अपने काम पर जाना है, वरना हमारा धंधा चौपट हो जाएगा। इस पर डैनियल कहता है कि ठीक है, आप अपने काम पर चले जाओ, लेकिन बेकी पर नज़र रखने के लिए किसी आदमी को बुला लो। उसकी इस बात को मानकर सेंड्रा केविन के पास जाकर उसे इस बारे में सब कुछ बताकर उसे अपने साथ रेस्टोरेंट के बैक साइड ले आती है और उससे कहती है कि तुम्हें बेकी पर कुछ टाइम नज़र रखनी होगी। केविन जो कि बेकी का काफ़ी अच्छा दोस्त था, जब वो बेकी को बिना कपड़ों के बैठा देखता है तो वो गुस्से से भर जाता है और डैनियल को गुस्से से समझाता है कि बेकी चोर नहीं है, वो कभी भी ऐसा नहीं कर सकती। वहीं डैनियल केविन से कहता है कि तुम्हें बेकी की तलाशी लेनी होगी। इसे सुनकर तो केविन को और ज़्यादा गुस्सा आ जाता है और वो कहता है कि तुमने बेकी के सारे कपड़े उतरवा दिए हैं और अब भी तुम उसकी तलाशी लेने को बोल रहे हो। केविन पूछता है कि अब कौन सी तलाशी लेनी है, जिस पर डैनियल केविन से कहता है कि तुम्हें बेकी के प्राइवेट पार्ट्स की तलाशी लेनी होगी। ये सुनकर केविन डैनियल को गाली देता है और कहता है कि बाहर में जा तू और तेरी तलाशी। इतना कहकर वो बाहर आने लगता है और अचानक वो सेंड्रा से टकरा जाता है, जो वहीं आ रही थी। वो सेंड्रा से कहता है कि सॉरी, इस मामले में मैं आपकी कोई मदद नहीं कर सकता। सेंड्रा डैनियल से बात करती है, जहाँ डैनियल उसे बताता है कि केविन बेकी पर नज़र रखने के लिए सही आदमी नहीं है। डैनियल सेंड्रा से पूछता है कि आप किसी ऐसे आदमी को जानती हो जो बेकी पर अच्छे से नज़र रख सके, जिसके जवाब में सेंड्रा उसको अपने मंगेतर के बारे में बताती है। डैनियल कहता है कि आपको अपने मंगेतर को इस काम में उनकी मदद करने के लिए बुलाना होगा। सेंड्रा को काफ़ी अजीब लगता है, लेकिन वो बिना कुछ सोचे समझे अपने मंगेतर, जिसका नाम वॉन था, उसे रेस्टोरेंट में बेकी पर नज़र रखने के लिए बुला लेती है। लेकिन वैन काफ़ी नशे में था। सेंड्रा वैन को इस मामले के बारे में सब कुछ समझा देती है और वैन को बेकी के पास नज़र रखने के लिए छोड़कर वापस अपने काम पर चली जाती है। वहीं डैनियल वैन से कॉल पर बात करता है और उसे कहता है कि तुम्हें बेकी को एप्रॉन निकालने के लिए कहना होगा, लेकिन वैन इतना भी नशे में नहीं था कि वो इस बात को समझ ना पाए। वो डैनियल को ऐसा करने से मना कर देता है। डैनियल वॉन को कहता है कि मेरी बेकी से बात करवाओ। डैनियल बेकी से कहता है कि अगर तुम्हें जेल जाने से बचना है तो तुम्हें वही करना होगा जो वैन तुमसे कहेगा। आखिरकार बेकी ऐसा करने पर मजबूर हो जाती है और वैन के सामने ही अपना एप्रॉन उतार कर फिर से पूरी तरह से न्यूट हो जाती है। डैनियल बड़े ही घटिया तरीके से वैन से पूछता है कि बेकी के बॉडी पार्ट्स कितने बड़े हैं, जिस पर वैन कोई जवाब नहीं देता। तभी डैनियल वैन को कहता है कि वो ऐसा इसलिए कर रहा है क्योंकि जिस आदमी ने बेकी को चोरी करते देखा था, उसने बेकी के चेस्ट पर कुछ निशान देखे थे, इसलिए तुम्हें उन निशानों का पता लगाना है। वहीं डैनियल को वॉन की आवाज़ से आइडिया हो जाता है कि वो नशे की हालत में है, इसलिए वो वॉन को कहता है कि तुम्हें बेकी को जंप करने के लिए कहना होगा, जिससे चोरी किए गए पैसे उसके प्राइवेट पार्ट से नीचे गिर जाएँगे। वहीं वैन के कहने पर बेकी नग्न हालत में ही जंप करने लगती है और जब कोई पैसे बाहर नहीं निकलते तो डैनियल वॉन से कहता है कि तुम्हें बेकी के प्राइवेट पार्ट्स को खुद ही चेक करना होगा। वैन अब बेकी से काफ़ी अट्रैक्ट हो चुका था, इसलिए वो बेकी के प्राइवेट पार्ट्स चेक करने लगता है। वहीं बेकी भी अब एक कठपुतली की तरह काम कर रही थी। जैसा जैसा डैनियल उससे करवा रहा था, वो बिना कोई सवाल किए करती जा रही थी। अब जब वॉन बेकी का प्राइवेट पार्ट चेक कर रहा था, तभी दूसरी तरफ़ सेंड्रा उनके पास ही आ रही थी। लेकिन इससे पहले कि वॉन को ऐसा करते देख पाती, वो रुक जाते हैं। लेकिन सेंड्रा को वॉन पर शक होता है, इसलिए वो उससे पूछती है कि तुम क्या कर रहे थे, जिसके जवाब में वॉन उसे कुछ नहीं बताता, जिससे सेंड्रा डैनियल से बात करके उससे पूछती है। लेकिन डैनियल उससे बड़े ही प्यार से बात करता है, जिससे कि वो उस पर शक ना करे। इसके बाद सेंड्रा को लगता है कि सब कुछ ठीक है, जिससे वो फिर से वापस अपने काम पर चली जाती है। सेंड्रा के जाते ही डैनियल वॉन को कहता है कि तुम बेकी के बैक साइड में थप्पड़ मारो। वॉन ऐसा ही करता है, वो बेकी को थप्पड़ मारने लगता है, जिससे बेकी को काफ़ी ज़्यादा पेन होता है। डैनियल बेकी से कहता है कि तुम्हें एक और काम करना होगा, जिसके बाद तुम आज़ाद हो जाओगी और मैं तुम पर उसके बाद कोई और कार्रवाई नहीं करूँगा। डैनियल कहता है कि तुम्हें वॉन के साथ इंटीमेट होकर उसे पूरी तरह से खुश करना होगा। ये सुनकर बेकी पहले तो हिचकिचाती है, लेकिन अब उसे इस सबसे आज़ाद होना था, इसलिए वो इस खिलौने काम को करने के लिए तैयार हो जाती है। कुछ टाइम के बाद सैंड्रा उन दोनों के लिए खाना लेकर आती है, जहाँ वो देखती है कि बेकी और वैन दोनों चुपचाप बैठे हैं, जिसका मतलब कि वॉन बेकी के साथ इंटीमेट हो चुका था और अब रात भी हो चुकी थी। वॉन अपने किए पर शर्मिंदा था और अब उसका नशा भी काफ़ी उतर चुका था। वो बेकी से नज़र नहीं मिला पा रहा था। सैंड्रा को ये देखकर कुछ भी समझ नहीं आता कि वहाँ आखिर क्या हुआ है। तब सैंड्रा डैनियल से कॉल पर बात करती है तो डैनियल उसे बताता है कि वॉन काफ़ी थक चुका है, इसलिए उसे घर भेज दो, जिसके बाद वॉन वहाँ से चला जाता है। वो कार में बैठकर अपने दोस्त को कॉल करके अपने घर बुलाता है और उसे ये सब बताता है कि उसने नशे की हालत में कितनी बड़ी गलती कर दी है। अब उसे अपने किए पर पछतावा हो रहा है। वहीं दूसरी तरफ़ रेस्टोरेंट में सेंड्रा का एक दोस्त उससे मिलने आता है। उसे देखकर सेंड्रा काफ़ी खुश होती है। वहीं रेस्टोरेंट की बैक साइड में बेकी देखती है कि इस पूरे रेस्टोरेंट में कैमरे लगे हुए थे, मतलब कि जो भी वॉन ने उसके साथ किया था वो रेस्टोरेंट के कैमराज में रिकॉर्ड हो चुका था। वहीं सेंड्रा हेरोल्ड को बेकी के बारे में सब कुछ बताकर उसे कुछ समय के लिए बेकी की निगरानी रखने के लिए मना लेती है और उसे बैक साइड बेकी की निगरानी के लिए छोड़कर अपने काम पर वापस आ जाती है। जिसके बाद डैनियल जब हेरोल्ड से बात करता है तो हेरोल्ड को वॉन ने जो बेकी के साथ किया था वो सब कुछ बता देता है और फिर हेरोल्ड को भी कहता है कि तुम्हें भी बेकी के साथ इंटीमेट होना होगा, ये सब सुनकर हेरोल्ड तुरंत सेंड्रा के पास जाकर उसे ये सब कुछ बताता है कि डैनियल ने वॉन से बेकी के साथ क्या करवाया और अब वो मुझसे भी बेकी के साथ ऐसा ही करने को बोल रहा है। इतना सुनते ही सेंड्रा को अब यकीन हो जाता है कि डैनियल कोई पुलिस ऑफिसर नहीं है। वो तुरंत पुलिस को कॉल करके उनको इस सब घटना के बारे में बताकर वहाँ बुला लेती है। पुलिस सबसे सवाल जवाब करती है और जब पुलिस बेकी से पूछती है कि तुमने डैनियल को ऐसा करने से मना क्यों नहीं किया तो बेकी कहती है कि मैं बहुत डर गई थी और मैं इस सब मैटर से आज़ाद होना चाहती थी। अब इसके बाद पुलिस की इन्वेस्टिगेशन शुरू होती है। वो अलग अलग शहरों में कॉल करते हैं, जहाँ से उन्हें पता चलता है कि ऐसी घटना पहले भी जगहों पर घट चुकी है। वहीं पुलिस को डैनियल के नंबर से उसकी लोकेशन का पता चल जाता है, जहाँ जाने पर उन्हें पता चलता है कि डैनियल असल में एक टेलीमार्केटर था और वो उसे इस जुर्म की सजा देने के लिए पकड़ लेते हैं। वहीं हम बेकी को देखते हैं जो अपने साथ हुई बदसलूकी के लिए सेंड्रा पर कोर्ट में केस कर देती है और कानूनी कार्रवाई के बाद सेंड्रा को उसकी जॉब से निकाल दिया जाता है और साथ ही उसे फाइन भी लगाया जाता है। कुछ दिनों बाद सेंड्रा का इंटरव्यू लिया जाता है, जिसमें वो खुद को निर्दोष साबित करने की बहुत कोशिश करती है। वो कहती है कि मुझे नहीं पता था कि डैनियल एक फेक पुलिस ऑफिसर बनकर उनसे बात कर रहा था। वो बताती है कि मैं अपने रेस्टोरेंट की बदनामी को बचाने के लिए डैनियल से फ़ोन पर ही इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश कर रही थी। इसी के साथ ये मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है।